प्रचाम हैं अभी मैं आगिया हूँ संद्धनी चोक लालकिला के पास तो अभी आपको मैं लालकिला के नजारे और चाम नेथिखा हूं हुआ। यह कोवीड में ऐसा यहां पे बहुत फीड होती थी पहले लेकिन आप बिल्कुल खाली पढ़ा है सबुदे कर देख सकते हो मरे पीछे अब आपको लाल किला दिखाता हूं चाहां में चोप यह मेरे पिछे आप देख रहे हो मार्केट बिल्कुल खाली बड़ा है यहां पे चोर वजार लगता संडे को हर संडे लेकिन फिलाल अभी देख लो पोई सिर्गान फुला हुआ नहीं है सब खाली बड़े हैं यह सामने लाल किला है देख लो भी बंद पड़ा है सब कुछ रिफेरिंग के काम सल रहा है यह है लाल किला और यह है इदर चांदनी चोक मार्केट इसका भी रिफेरिंग का काम चल रहा है देख लो आप पहले से काफी अच्छा बना दिया गया है चांदनी चोक देख सकते हो आप यह है लाल किला सामने यह है यह है जैन मंदीर लाल किला विल्कुल खाड़ी खाली पड़ा है देख लिए आपने रिफेरिंग का काम चल रहा हुदर भी और यह पीछे देख लो चांदनी चोक कितना अच्छा बना दिया पहले से बिल्कुल साफ उत्रा बिल्कुल खाली पड़ा है मार्केट चांदनी चोक का और यह गोरी शंकरमंदीर है मेरे पीछे भोले नापका तो देख लो अभी पोवीड के टाइम पर पूरा मार्केट खाली पड़ा है कोई नहीं है यह है दोस्तों चांदनी चोक का मार्केट जो की पोवीड से पहले बिल्कुल खचाकच बरा रहता था यहां पैर रखने की जगे नहीं मिलती थी लेकिन अब बिल्कुल करोना में खाली पड़ा है सब बंद पड़ा हुआ कि अजारा मेंने पहले कभी नहीं देखा चांदनी चोक का कि इतना खाली खाली देख लो सब मार्केट खाली पड़ी और यह अब देख रहे हुए पहले ऐसा नहीं था रोड बिल्कुल बेकार थे आंके अब बहुत ही अच्छा बना दिया गया मैं भी बहुत दिनों के बा और मैं दिखा रहा हूँ आपको यह स्टेट बैंक है बारतिय स्टेट बैंक सांगे यह सामने सीश गंज गुरुद्वारा है पुरानी डिल्य का काफी मशूर गुरुद्वारा है यह सीश गंज गुरुद्वारा यह मेरे पीछे आपने देखा यह सीश गंज गुरुद्वारा है पुराने दिल्ली में वाफी बड़ा गुरुद्वारा है बहुत पुराना गुरुद्वारा है यह पुराने दिल्ली का चांदरी चौक का अगर वीडियो अच्छे हो तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब कर देना चैनल को और कमेंट जरूर करना भाई तो ब्लोग को मैं व्यांड करता हूं